बहुत दिनों के बाद फिर से नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं दुनिया की सबसे महंगी कार के बारे में। आज हम इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में जानेंगे और जानेंगे कि इसका ओनर कौन है। तो इस वीडियो को पूरा देखें और एक बात याद रखें, स्टे होम स्टे सेफ। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। गाड़ी की बात करें तो कोई बंदा दस हज़ार रुपये में एक पुरानी जैन खरीद सकता है, कोई बंदा पचास हज़ार रुपये में एक पुरानी होंडा सिविक खरीद सकता है, कोई कोई एक लाख रुपए में नई टाटा नैनो ले लेते हैं, कई लोग दस लाख रुपए की हुंडई क्रेटा या किया सेल्टोस लेते हैं, कई लोग एक करोड़ रुपए की रोल्स रॉयस खरीदते हैं, कई लोग तो अपनी गाड़ियों के पीछे दस दस करोड़ रुपए खर्च देते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि कोई बंदा सिर्फ अपनी एक कार के लिए 133 करोड़ रुपए खर्च कर सकता है? तो हाँ, दुनिया की सबसे महंगी कार जो कि है Bugatti La Voiture Noire, उसकी प्राइस है 133 crore रुपीस। और इसके ओनर की बात करें तो इसके ओनर है वर्ल्ड के काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव फुटबॉल प्लेयर यानी कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जिसके इंस्टाग्राम पर सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स है, जिसके इंस्टाग्राम की एक पोस्ट के उसको सात करोड़ रुपए मिलते हैं। उस बंदे ने इस गाड़ी को खरीदा है। तो अब इस गाड़ी के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जो गाड़ी है वो बुगाटी ने लॉन्च की थी अपनी वन हंड्रेड एंड टेंथ एनिवर्सरी पर। इस गाड़ी को लॉन्च किया गया जिनीवा मोटर शो में। इस गाड़ी को बनने के लिए चाहिए 2.5 इयर्स, यानी कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो को एक गाड़ी मिलेगी 2020 में। अब इस गाड़ी की बात करें तो इस गाड़ी को जो इंजन से पावर दिया गया वो सेम इंजन Bugatti chirone का ही है। मतलब आप इसे बोल सकते हैं कि ये Bugatti chirone का ही एक लिमिटेड वर्जन टाइप है। अब इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात कर लेते हैं तो इसमें लगा है आठ लीटर का एक बहुत ही बड़ा इंजन, जिसकी पावर है seven thousand nine hundred and ninety nine CC, यानी कि करीब करीब आठ हज़ार सीसी।
जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 1500 हॉर्स पावर, यानी कि इस एक गाड़ी में 30 नॉर्मल ट्रैक्टर्स का पावर है। इस गाड़ी को पावर देने के लिए इसमें डाला गया है 16 वोल्ट टर्बो चार्जर और इस गाड़ी को स्पीड देने के लिए इसका जो टॉर्क है वो रखा गया है 1600 नैनोमीटर का, जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है। इसका जो इंजन है वो मिडल में सेट किया गया है, मतलब आपको जो स्पोर्ट्स कार में मिडल में इंजन देखने को मिलता है वो वही सेम पैटर्न इस गाड़ी में भी आपको देखने को मिलती है। ये एक टू सीटर स्पोर्ट्स कार है और इसके अगर लुकिंग की बात करें तो ये कार लुकिंग में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अगर इसके एक्सेलरेशन की बात करें तो इसका जो एक्सेलरेशन है वो बेशक काफ़ी ज़्यादा ही अच्छा है। ये ज़ीरो टू हंड्रेड पहुंच जाती है सिर्फ 2.4 सेकंड्स में, ज़ीरो टू टू हंड्रेड पहुंच जाती है सिर्फ 6.5 सेकंड्स में और zero to three hundred kilometre per hour तक पहुंच जाती है सिर्फ 13.6 सेकंड्स में, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। इसे वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए जब टेस्ट किया गया तो ये 400 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर 32.6 सेकंड में पहुंची थी, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। इसकी जो टॉप स्पीड है उसे सेट किया गया है 420 किलोमीटर पर आवर। वैसे तो इसकी जो इंजन से इस गाड़ी को पावर मिलता है उससे ये गाड़ी 465 किलोमीटर पर आवर तक जा सकती है, बट इसके टायर को इस तरह डिज़ाइन नहीं किया गया है कि इसके टायर इतना ज़्यादा लोड सहन कर सकते हैं। तो इस गाड़ी की इलेक्ट्रिकल स्पीड 420 पर आवर पर सेट की गई है। इस गाड़ी की एक कार को पूरा कार्बन फाइबर से बनाया गया है ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा स्पीड पर आसानी से पहुंच सके। और इसके डिज़ाइन की बात करें तो वो तो काफ़ी ज़्यादा सेक्सी है। इसके व्हील्स की बात करें तो ये व्हील्स मुझे बहुत ही पर्सनली बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगे। और इस व्हील को मैं जहाँ तक मानता हूँ इस व्हील को टाइटेनियम से बनाए गए हैं। इसकी जो बैक की लाइट है वो भी काफ़ी ज़्यादा ही अच्छी है और इसमें पीछे में काफ़ी ज़्यादा अच्छा एग्जॉस्ट भी लगाया गया है। कई लोगों ने यूट्यूब पर ऐसे ह्यूमर्स बनाकर रखे हैं कि एक ये है सोने की गाड़ी, वो सबसे ज़्यादा महंगी है, तो ये बात बिल्कुल भी गलत है। बुगाटी की तरफ से आने वाली यह गाड़ी दुनिया की सबसे ज़्यादा महंगी गाड़ी है, जिसके बारे में वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी जिक्र किया गया है और इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ चैनल पर भी जिक्र किया गया था। ये गाड़ी फाइनल 2020।
21 में पूरा बन के तैयार हो जाएंगी तभी इसे क्रिस्टियानो रोनाल्डो को दी जाएगी। हमारे इंडियन क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी भी कई गाड़ियां रखते हैं, जिनमें से एक गाड़ी है Bugatti chirone, वो भी काफ़ी ज़्यादा महंगी गाड़ी है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और एक बात याद रखें, स्टे होम स्टे सेफ।